अब हम लोग आज पढ़ते हैं फैक्ट्राइजेशन ऑफ क्यूबिक पॉलिनुनियल का तो फैक्ट्राइजेशन बहुत ही जब सपोस्कि यही आ गया और वोन नंबर के कोश्चन में कि फाइंड जीरू अब क्या करेंगे एक नंबर का कोश्चन है हम लोग पहले लॉंग डि और हमारा वन नंबर के कोश्चन के लिए वन मिनट का टाइम चाहिए तो ऐसे कोश्चन को हम लोग कैसे बनाते हैं बहुत ही जिए हैं और आप लोग समझेगे ते कि हम लोग दो चीज का यूज करेंगी एक हम लोग जैसी यह जानते ही यह का लाता है हमारा कॉंस्टेंट Concepter या इस ही को हम लोग करते हैं जो हम लोग formula apply करते हैं तो इसमें एक चीज लेते हैं हम लोग प्रोड़क्ट ऑफ number जो हमलोग का formula होता है प्रोड़क्ट ऑफ zeros उसमें हम लोग इस constant term का use करते हैं और है कि यह होता है यह कहलाता है हमारा coefficient of x इसका है लिखते हैं, यानि factor of 28, तो देखिए factor of 28 क्या आवड़ा, plus 1, minus 1, plus 2, minus 2, plus 4, minus 4, plus 7, minus 7, plus 14, minus 14, और plus 28, minus 14, आप देखिए हम लोग जानते हैं कि cubic polynomial है, cubic polynomial कितने 0 होते हैं, 3, तो हम लोग ऐसे 3 numbers सही में से लेंगे, कि जिसको multiply कर दें, तो हमारा 28 आजाए, और अगर उसको हम add कर दें, तो हमारा 12 आजाए, तो देखिए, हम लोग लेते हैं, minus 7, minus 4, और minus 1, देखिए, sum निकाल लिए जाए, minus 1, minus 4, minus 7, कितना आएगा, minus 4, minus 1, minus 5, और minus 7, minus 12, और हमारा product अगर इसे से निकाला जाए, product कितना होगा, minus 1, into minus 4, into minus, plus, minus, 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 plus, और plus, minus, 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 तो देखिए, अगर quickly, अगर हम लोग केवल, 0 लिखना होगा, तो क्या करेंगे, और factor निकाला होगा, तो यानि कि, अब हम लोग का factor यहीं इन नमर होगे, यानि हमारे factor होगे, क्या, x minus 1, सब के साथ बस x लगा जता है, x minus 4, और x minus 7, अब बताए, कितना जाए, और इसका 0 निकाला है, तो केवल, इसके numbers के sign को change कर देखिए, प्लस 1, प्लस 4, और प्लस 7, यह हमारा 0 होगे, जैसा कि हम लोग ने question पढ़ा था, यही question था, जिसमें देता है, कि यह polynomial है, और इसके 0 होगे, वो AP ने है, और 0 निकाले, बताए, अगर 0 निकाले, और एक numbers में कहा दे, तो अब A plus B, A minus B, और A को लेके, हम लोगे, from of the 0, product of the 0 जोज़ करके, जो method लगाएंगे, उसमें time के तो और यह method हमारा quickly बने है, आएए, ऐसे ही अब हम लोग पढ़ते हैं, और method में, कि कैसे हम लोग निकाले, जैसे अब यह देखे, यहाँ coefficient में आगे है, तो ऐसे ने क्या करेंगे, सबसे क्वाले को यह coefficient of हमारा x cube है, इससे सार हम लोग दिवाइटर नहीं, डिवाइटर चाहें क्या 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 अफिशियल है, तो 2 से डिवाइटर तो यह हो जाएगा x2, यह होगा x2, यह होगा minus 1, x और यह होगा minus 1, अब हम लोग फिर निकालना है, तो फिर हम लोग factor लेते हैं, इस constant number का factor लेते हैं, तो factor of minus, sorry, 1 by 2 is equal to होगा plus 1 minus 1 plus 1 by 2 और minus 1 by 2 अभी हम बताए कि क्यूबिक polynomial के 0s 3 होते हैं तो फिर हम लोग वही तीन ऐसे नंबर लेंगे जिनको अगर product कर दें तो हमारा 1 by 2 आज है minus 1 by 2 और अगर sum कर दें तो आज है तो सम के लिए यह लिए plus 1 उसके वाहते हमिए minus 1 यह minus 1 और 1 by 2 खणा है यह मैंने 9 ख़े लिए prototype है में लोग यह उता कर देंगे देखी हैं वहांगो बांभी का सब्सक्राइफ होते हैं और الا में i तो कितना होगा अधिक फ्लस गजिए वाईट करें यानि याद मारा फैक्तर क्या होगा हुआ फैक्तर ही है नंबर के यूब भिप को यूई